प्रकृति में मौजूद स्वच्छ जल नदी के स्रोत को माना गया है। नदियाँ हमारे लिए हमेशा से ही सहायक सिद्ध होती आई हैं। दुनिया भर में बहुत सी सभ्यताएँ नदी के किनारे ही विकसित हुई हैं। नदी एक ऐसी प्रवाहित धारा है जो न केवल कृषि के लिए फसल उपजाती है, बल्कि किसी भी सभ्यता के विकास में सहायक होती है। पुरातन समय से मनुष्य नदी को देवी देवताओं के रूप में पूजता आ रहा है और हम ये भी जानते हैं कि हमारे देश में बहुत से ऐसे ऋषि मुनि हुए हैं जिन्होंने नदी किनारे कड़ी तपस्या करके अध्यात्म और मोक्ष से संबंधित ज्ञान प्राप्त किया है।
भारत में नदियों को पवित्र और पूजनीय माना जाता है। मनुष्य के जन्म से लेकर मृत्यु तक के सभी धर्म के कार्यों में नदियों का अपना एक विशेष महत्व है। आपने कई बार देखा होगा, जब मनुष्य की मृत्यु हो जाती है और मनुष्य का दाह संस्कार कर दिया जाता है तो दाह संस्कार के बाद मनुष्य का अस्थि विसर्जन नदी में ही किया जाता है। मान्यता है कि नदियों में प्रवाहित की गई अस्थियों से मृतक की आत्मा को मोक्ष मिलता है।
आप जानते हैं कि हिमालय से निकलने वाली नदियों में सिंधु, सरस्वती और गंगा के बाद ब्रह्मपुत्र का नंबर आता है। ब्रह्मपुत्र भारत ही नहीं बल्कि एशिया की सबसे लंबी नदी है।
ब्रह्मपुत्र को संस्कृत भाषा में ब्रह्मा का पुत्र कहा जाता है। तिब्बत में स्थित पवित्र मानसरोवर झील से निकलने वाली इस नदी को सांगपो नदी के नाम से भी जाना जाता है। तिब्बत के सांगपो नदी जब बांग्लादेश में प्रवेश करता है तो इस नदी का नाम जमुना हो जाता है और जब ये नदी भारत में प्रवेश करती है तो इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है और ब्रह्मपुत्र नदी गंगा के साथ मिलकर एक नया नाम पद्मा फिर मेघना धारण कर सागर में समा जाती है। ब्रह्मपुत्र नदी की कुल लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। यदि इसे देशों के आधार पर विभाजित करें तो तिब्बत में इसकी लंबाई 1625 किलोमीटर है, भारत में 918 किलोमीटर और बांग्लादेश में तीन सौ तिरसठ किलोमीटर लंबी है। यानी बंगाल की खाड़ी में समाने के पहले ये करीब 3000 किलोमीटर का लंबा सफ़र तय कर चुकी होती है। इस क्रम में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, भूटान, पश्चिम बंगाल और सिक्किम के पहाड़ों से निकली अन्य अनेक नदियाँ समाहित हो जाती हैं। इस दौरान अनेक नदियाँ और उनकी उपनदियाँ आकर इसमें समा जाती हैं। हर नदी की अपनी कहानी है और उनके किनारे बसी जनजातियों की अपनी संस्कृति है।
ब्रह्मपुत्र के कई नाम और पहचान हैं। हर क्षेत्र में इसके स्वभाव और आचरण में भी फर्क है। डिब्रूगढ़ में इसका मीलों लंबा पाट इसकी विशालता को दर्शाता है, तो गुवाहाटी में दोनों ओर की पहाड़ियों के बीच से गुजरने के लिए ये अपना आकार लघु कर लेती है। फिर नीलाचल पहाड़, जिस पर माँ कामाख्या का मंदिर है। माँ कामाख्या का चरण स्पर्श करने के बाद आगे जाकर अपना विराट रूप धारण कर लेती है। असम के अधिकांश बड़े शहर इसी के किनारे विकसित हुए हैं। डिब्रूगढ़, जोरहाट, तेजपुर, गुवाहाटी, धुबड़ी और ग्वालपाड़ा इसी के किनारे बसे हुए हैं।
अंत में कहना होगा कि भारत को ब्रह्मपुत्र के संस्कृति और धार्मिक इतिहास को संरक्षित किए जाने की आवश्यकता है। ये नदी भी सिंधु सभ्यता की नदी से कम नहीं है। प्राचीन मानव इस नदी के आसपास रहता ही था। इस नदी क्षेत्र में सैकड़ों गुफाएं, घने जंगल और कई प्राचीन सभ्यताओं के अवशेष पाए जाएंगे।